स्टोरी शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहूंगी, आप सब मेरी स्टोरी को लाइक करें, तभी मैं आगे स्टोरी अपलोड कर पाऊंगी, आप स्टोरी को लाइक करते हो तो, मैं मोटिवेट होती हूँ, ठैंक यू भाग 35 वो कल का इंतजार कैसे करें उसे समझ नहीं आ रहा था, उसके लिए तो यह नामुम्किन था, फिर भी उसने खुद को समझाया, उसे कल का इंतजार करना ही था, वह जाकर बैट पर लेट गया, उसे बस कशिश की याद आ रही थी उसकी बातें, उसकी खुश्बू, उसकी आवाद सबको बहुत मिस कर रहा था वही कशिश अपने एक फ्रांट की हेल्प से एक होटल में रुकी हुई थी, जिसकी उसने कानों कान भनक तक नहीं पढ़ने दी, वो अब अर्मान के सामने कभी नहीं जाना चाहती थी, और वो ये भी डिसाइट कर चुकी थी, कि वो अर्मान को कभी माफ नहीं करेगी, कभ मेशा, अगले सुबह, वा बिलकुल तयार था, कशिश से मिलने के लिए, उसने उसे लिक्ष कर रहा, पहला था वहां उसका वेट कर रहा था, उसका दोस चलो कशिश ये तुम्हारी टिकट ये रही, कशिश ने एक जूती मुस्कान चहरे पर सजा दी दोनों निकल कर वहाँ पहुँचे कशिश अपनी सीट पर बैठी उसका दोस्त अभी वही उसके साथ था कुछ जरूरत हो तो बता देना ओके कशिश कोई जल भूनकर राख हो रहा था अर्मान दोनों को गुस्से से देख रहा था अब और उसे बरदाश्ट नहीं हुआ और वह बाहर आ गया और उसने आफ देखा ना ताव कशिश के सामने और उसे लड़के के सामने खड़ा हो गया ट्रेन तो वैसे भी चलने से न रही उसने पहले ही बात कर ली थी कशिश ने जैसे ही अर्मान को देखा उसके एकस्प्रेशन गुस्से वाले हो गए फिर उसने अर्मान को इग्नो किया और अपने दोस्त से बाते करने लगी उसके दोस्त को तो कुछ पता ही नहीं था वही अर्मान का तो खून जल ही गया वह कशिश जो उसे देखते ही दोड़ते हुए आती थी वह अब उसे एगनो कर रही थी यह अर्मान सहन नहीं कर सकता था लेकिन वह कशिश किसी और से बात कर रही थी अर्मान उस लड़के के पीछे से हाथ पकड़ कर साइट कर देता है और वह लड़का तो कुछ समझ नहीं पा रहा था अर्मान कशिश की सामने जाकर खड़ा हो गया पर अब कशिश का इस पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला था इसलिए वह भी दूसरी तरह मुवमा लेती है अर्मान रफ आवाज में मेरी तरफ देखो कशिश पर कशिश उसकी तरफ नहीं देती अर्मान छोड़ कर जा रही हूँ हाँ किसकी इजाजत इजाजत से जा रही हो कशिश बिना उसकी तरफ देखे मैं किसी की नौकर नहीं हूँ जो पूछ-पूछ कर काम करूंगी किसी से मेरी लाइफ और मेरी मरजी अर्मान कशिश का हाथ पकड़ कर चलो मेरे साथ वही कशिश अपना हाथ छुड़वाने लगती है इतने में उसका दोस्त अर्मान की बाहँ पढ़कर छोड़ उसे कह रही है ना साथ नहीं जाना टॉर्चर करता है उसे ये सुनकर कशिश ने थूप घटक लिया और अर्मान ने कशिश से हाथ छोड़ा और गुसे में उसके दोस्त की तरफ बढ़ने लगा कशिश जल्दी से अर्मान के सामने आ गई अर्मान हटो कशिश पहले इससे बात करनी है मुझे कशिश अपने दोस कि तरफ बढ़ती है देखो वंच ठैंक्स मेरी हेल्प के लिए तुम जाओ कशिश तुम डरो मत वही अर्मान का हाथ उठ गया जो कशिश ने हवा में ही रोक लिया अर्मान गुसे से मेरी बीवी से दूर रहे वरना जान ले दूंगा वो मेरी है सिर्फ मेरी अर्मान की बात सुनकर कशिश का दिल धढ़क रहा था लेकिन वो वंच से प्लीज वंच जैसा तुम समझ रहे हो वैसा नहीं है यह मेरे हस्बैंड है यह मुझे टॉर्चर नहीं करते तुम प्लीज जाओ वंच गुसे में तो ठीक है मेरे 5,480 रुपे दो सारा टाइम बरबाद कर दिया कशिश गुसे में अर्मान के वॉलेट दो अपना अर्मान हैरानी से उसे देख रहा था कशिश ने उसकी पॉकेट से वॉलेट निकाला और 6,000 रुपे वंच को दे दिये वंच मुह बना कर महां से चला गया कशिश गुसे में अर्मान को वॉलेट दे कर अब जाओ यहां से अर्मान तुम चलो घर कशिश मुझे बात नहीं करनी आपसे और मैं आपके घर क्यू जाओं देखिए मैंने आपके घर का काम करना बंद कर दिया है आप दूसरा सर्वेंट धून लीजिए अर्मान गुसे में कशिश से बक्वास बंद करो घर चलो मेरे साथ वर्ना उठा के ले जाओंगा मैंने कहा ना मैं आपके घर का काम करना छोड़ दिया है मैं अपना इलाज करवाने जा रही हूँ पागल हूँ ना उसने तन कर कहा अर्मान ने कशिश को गोद में उठा लिया कशिश ने रियेक्ट नहीं किया क्योंकि वो सबके सामने अर्मान का तमाशा नहीं बनना चाहती थी लेकिन वो दूसरी तरफ देख रही थी और अर्मान उसे देख रहा था वह भी गुस्से में अर्मान ने कशि उबल रहा था हर वक्त बखबख करने वाले आज उसकी तरफ देख भी नहीं रही थी अर्मान चुप क्यों हो लडो जगरो गुसा करो मुझसे पर कशिश की कान पर जू तक न रेंगी वो अभी भी बाहर ही देखती रही अर्मान ने कार रोकी और कशिश का हाथ पकड़ कर उसे अपनी तरफ घुमा दिया प्रॉबलम क्या है तुम्हारी बात कर रहा हूँ ना इधर देखो मेरी तरफ यार हो गई गलती इसे बात नहीं करोगी तो कैसे चलेगा पर कशिश अब भी चुप रही बस इस बार बहमू बना कर उसे देखने लगी अर्मान उसके करीब आ गया दोनों का चहरा आमने सामने था अब कशिश आसपास देख कर आप ये क्या कर रहे हैं ये सड़क है बेडरूम नहीं अर्मान उसके कान में वही ले जा रहा हूँ कशिश का दिल जोर से धड़का पर वह गुसे में उसे घूर कर बाहर देखने ल हो रहा था कि कॉलेज का पहला प्यार काफी दिनों बाद उससे टक्रा गया फिर वो दोनों घर पहुंच गए घर पहुंचने के बाद अर्मान उत्तरा और कशिश जल्दी से उतर कर बाहर वापस गेट की तरब जाने लगी तो अर्मान जल्दी से उसे गोद में उठा कर अंदर चलते हुए कितनी जिद्दी हो चुप चाप चलो वही कशिश ने मुह फुला लिया अर्मान उसे वापस रूम में लाया जहां हर जगह उन दोनों की फोटो लगी हुई थी कशिश ये देखकर हैरान थी अर्मान उसके कान मुझे नहीं मिल रही है उसके साथ जो फोटोस कीची थी वह भी टांग देते यहां अर्मान गुस्से में कशिश गुस्सा मत दिलाओ वह नातक था और माफी मांग ली ना यार तुमको क्या प्रॉब्लम है अब कशिश आपका अच्छा है एक तरफ घरवाली एक तरफ बा मैं फ्री हो जाओंगी और वह लड़का कैसा था क्योंकि किसी न किसी को तो मुझे भी अपनी लाइफ में अर्मान को बहुत गुस्सा आया वह तेज तेज सास लेने लगा तो कशिश भी डर गई वह थोड़ा दर कर वहां से भाग गई और वही अर्मान ने जब पलट कर द भी उसके पास पहुचने वाला था कशिश सोफे पर रखे सारे तकिया एक-एक करके अर्मान के उपर फेकने लगती है जिससे अर्मान को कोई फर्ट नहीं पड़ा कशिश भाग कर रसोई तक पहुच गई अब जगह ही नहीं बची थी तो उसने अपने चेहरे को हाथों में रख लिया अर्मान वहां पहुचा और कशिश को गुसे में किचन की स्लैब पर बिठा कर उसके पास आ गया लहजा जरूर नर्म किया है इश्क कबूल जरूर किया है तुम्हारे सामने आज भी वही अर्मान सिंगानिया है जो आग तरह जलना और जालना दोनों जानता है कशिश ने अपनी आँखों से हाथ नहीं हटाई वो उसका हाथ हटा कर उसके करीब आकर कुछ बोल रही थी थोड़ी देर पहले फिर से कहो कशिश चोर से सांस लेते हुए मैं वो अर्मान उसके होथों पर उंगली रखकर ये हूंट बहुत बोलते हैं और आज कल कुछ ज्यादा ही बोलते हैं कशिश उसकी उंगली हटा कर और आप बोलते नहीं आप तो सीधा करते हो ये बताओ कि वो लड़की आपकी गोद में और कल सब के सामने आकर आपकी मंगेतर वो रोते हुए बोली अर्मान ने उसके चेहरे को हाथों में भर लिया कशिश मेरी लाइफ में दूसरी कोई नहीं है न लेकिन एक बात यकीन मानो मेरी लाइफ में आने वाली तुम पहले और आखरी हो सच में मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ और पता है उस दिन से करता हूँ जिस दिन मैंने तुम्हें मंदिर के सामने देखा था फिर जब तुम मुझे लिफ्ट में मिली मैं खुद को कमजोर नहीं करना चाहता था इसलिए तुम से दूर भाग रहा था पर तुमने ऐसी आदत लगवा दी कि एक रात में तुम्हारे बिना पागल हो गया कशिश अच्छा ये बताओ कि अगर मेरी सच्चाई यह नहीं होती मैं सच में आपको धोखा दिया होता तो क्या आप मुझे छोड़ कर चले जाते सच में अर्मान मुझे नहीं पता क्या सच है क्या जूट है लेकिन मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता और यह बात तुम समझ लो तुम्हें अच्छा लगे नहीं लगे चाहे ना चाहे मुझसे जुड़ कर रहना पड़ेगा क्योंकि तुम जबर्दस्ती मेरी लाइफ में आई थी और बिना मेरी इजाजत के नहीं जा सकती हूँ कशिश अर्मान की शर्ट का कोलर पढ़कर उसके नचदीक करके देखिए मिस्टर अर्मान सिंगानिया ये कोई जबर्दस्ती का रिष्टा नहीं था आपकी मरजी मरजी भी थी और इस शादी में आपको भी पता है दूसरी बाते आपको छोड़कर जाना होता तो वहां से वापस नहीं आती है और सुन लीजिए जितने दिन आपने मुझे तड़पाया है मैं इतने दिन आपको नखरे दिखाने वाली हूँ उठा पाओगे शायद नहीं ये कहकर वो वहां से चली गई और अर्मान गुस्सा करके रह गया और फिर से कशिश की तरफ बढ़ा अब कशिश रूम में आ गई अर्मान गुस्सा होता रहा अर्मान उसके करीब आने लगा तो कशिश ने हाथ लगा दिया दोनों के बीच बहुंगली गर्दन हिलाते हुए बोली अर्मान जी मैंने कहा नहीं इतनी आसानी से नहीं अब देखिए ना मेरे नेल्स कब से पेंट नहीं किया आप नेल पेंट लगा दीजिए ना अर्मान उसे घूरते हुए देखाने लगा तो कशिश उसे घूरने लगी अर्मान ने उपर की तरफ ना में सर हिलाया फिर नेल पेंट उठाकर लगने लगा कशिश से कुछ बोलने को होती है तो वो उसको चुप होने का इशारा देता है उससे क्या नेल पेंट लगाना एक मात्र मकसद बना लिया था अपना कशिश हैरानी से उसे देखने लगी मन में यह आदमी इतना पफेक्ट क्यूं है यह सोचकर उसने सर हिला दिया वही अर्मान ने अपना पूरा काम किया और कशिश अपने नेल्स पर फोक मारने लगी तो अर्मान को चड़ाते हुए एक राजा जंगल का दरता था सबको एक दिन शेरनी आई और बना बना दिया गुलाम उसको वही अर्मान इस बार गुसे में उसे बोलना है तो कशिश उसे आँख मार देती है अर्मान जब करीब आने लगा तो कशिश थोड़ा पीछे हट जाती है क्या हुआ शेरनी दर गई उसके चेहरे की बिलकुल करीब आ गया तो शेरनी मेरी शेरनी को पसीना आ गया कशिश के शब्द मुह में ही अटक गई अगर बगावत पर उत्तर आया न ये शेर तो तुम्हें आज बहुत परेशानी हो जाएगी कशिश आँखे बंद करके ये तो चीटिंग है अर्मान जी दरा क्यों रहे हैं आप मैं नहीं खेलेगी खेल तो मैंने शुरू ही नहीं किया है अर्मान फिर बोला कशिश उसने बचने के लिए अर्मान जी भूख लग रही है खाना बना दीजिए ना ये सुनकर अर्मान एकदम शौक होकर उसे देखने लगा भाग सैतीस क्या हुआ अर्मान जी आप तो अभी तो बड़ा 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 प्यार आ रहा था एकरार जुनून चल रहा था अब शकल पर बारह क्यों बज रहे हैं अर्मान ने उसे गुसे में घुरतो वह मुह पर उंगली रखकर धीरे से बोली आए बड़े आशिक निकल गई ना आशिकी अर्मान कोल्ड एक्स्प्रेशन के साथ चलो कशिश कहा अर्मान किचन में खाना बनाने कशिश एक मिनट आप खाना बनाओगे वह हैरानी से बोली अर्मान ने उसे गोद में उठा लिया और किचन तक ले गया कशिश भी उसकी गोद में कुछ सोचते हुए बोली क्या किसी भी एंगल से ये लग रहा है कि यह मुझे मना रहे है तेवर तो बदला नहीं इनका पहले भी धमकाते रहते थे अब भी धमका रहे हैं वही अर्मान उसकी बातों को एगनो कर उसे किचन स्लैब पर बिठा देता है और कशिश पैर हिलाते हुए बैट चाती है क्या बनाओगे आप क्या बनाओके आप तो मेरे लिए वह खुश होते हुए बोले अर्मान उसे घुरा और किचन में कुछ ढूनने लगा है और बरतन कहा है कशिश अचिट्यूट देखाते हुए बोली अर्मान उसके करीब आने लगा तो कशिश में जल्दी से आँखे बंद कर ली फिर अर्मान उसके पीछे रखे कॉफी को निकलता है कशिश ने बेकार समू बना कर यह काफी बनाएंगे आप मेरे लिए मुझे यही आता है शायद इसमें दूंध और काफी डालनी है बस कशिश हैरान होते हुए आज पहली बार कॉफी बना रहे हैं वह भी मेरे लिए और बगबग करती रही अर्मान ने कॉफी बना दी और यह सब आधे घंटे में हुआ कशिश उसे घूर कर कॉफी को फूंक मार कर एक शिप लेती है और अर्मान उसे देख रहा था कशिश बिना एक्स्प्रेशन दिये कॉफी पीती रहती है अर्मान गुस्से में कैसी लगी यह नहीं बता सकती हूँ कशिश टेड़ा मुस्कुरा कर जब मैं आपके लिए खाना बनाती थी कभी आपने मेरी तारीफ की नहीं ना बस चुप चाप बिना एक्स्प्रेशन के खाते जा रहे थे तो अब मैं बदला लूंगी अर्मान टेड़ा मुस्कुरा कर तो तुम मेरी तरह बहेव करोगे अपसे जो मैं करता था वो तुम करोगी कशिश काफी मजे से पीते हुए हां अर्मान उसके पास आकर उसके कान में मधोशी भरी आवाज में तो ये बताओ जब मैं तुम्हें गोद में उठाकर प्यार करता था वो भी करोगी कशिश के गले में काफी अटक गई और वो खास में लगी फिर जल्दबाजी में वो हमें चेंज करके आता हूँ शाम होने वाली है ये कहकर वो भाग गई और अर्मान मुस्कुरा दिया उसने उसे काफी की तरफ देखा जो कशिश लगभग पी चुकी थी उसने एक सिप मारा तो उसका मुह बन गया कौफी बहुत करवी थी अर्मान उस तरफ देखते हुए जिस तरफ कशिश कई थी तेरी राहों में अब हर कदम पर मैं मिलूंगा इससे जुनून को आज दिल में जलाया है जहां देखोगी मेरा चेहरा ही दिखेगा इश्क की हर हद पार करने ये हाशिक आया है तुम मेरे लिए क्या है क्यों क्या थी यह कभी तुम्हें पता नहीं चल पाएगा तुम मेरी हो सिर्फ मेरी कशिश ये कहते हुए फोन पर बात करते हुए वापस रूम में गया जहां नाइक ड्रेस पहने कशिश बाल सुखा रही थी अर्मान आकर बैग कर बैग गया और लैप्टॉप पर काम करने लगा अब कशिश को अर्मान की तरफ देखना भी था पर वह नहीं चाहती थी कि अर्मान उस तीन बार करती है अर्मान गुस्से में उठकर आया और कशिश को उठा कर उसे बैट पर अपनी गोद में बैठा लिया हटे अर्मान जी छोड़िये अर्मान अब तुम मेरी तरफ देखो और कहीं मत देखना कशिश जान बूज कर कहीं और देखते हुए क्यू देखू मुझे नहीं देखना आपको अर्मान जुनून से उसके चहरे को अपनी तरफ घूम कर ऐसे ही मुझे देखती रहो कशिश कुछ कहने को थी कि अर्मान ने उसके मूँ पर उंगली रख दी तो आप कशिश और अर्मान एक दूसरे को देख रहे थी कुछी देर में एक दूसरे में दोनों खो गए अर्मान ने कशिश के चेहरे को हाथों में भारा हुआ था और उसके हाथों को अपनी बाहों में डाल रखा था तुम मेरा इश्क हो मेरा जुनून हो तुम मेरी आदत हो मेरी लाइफ हो मेरी वाइफ हो तुम अर्मान ने उसकी आँखों में देखकर कहा जिससे कशिश के तो दिल की धड़कने बढ़ गई अर्मान जी वो इतना ही कह पाई थी कि अर्मान ने उसको बालों को चुम लिया और फिर उसके माथे पर होट पर रख दिये इस एहसास के साथ ही कशिश ने अपनी आँखे बंद कर ली आई लव यू अर्मान जी बहुत चाहती हूँ मैं आपको सबसे ज़्यादा खुद से भी ज़्यादा ये सब उसने मन में कहा अभी वो अर्मान को कुछ दिन और सतना चाहती थी इसलिए एजहार नहीं किया पर असल में वो ये भी जानती थी कि वो सिर्फ और सिर्फ अर्मान की है दुनिया में कही मुझे सुकून ना मिला फिर तेरी बाहों की पनाहों में मैंने अपना घर बना लिया अर्मान ने ये कहा और तो कशिश अब और बरदाश्ट नहीं कर पाए वो शर्मा कर अर्मान के सीने से चिपक गई अर्मान ने भी उसे अपनी बाहों में कस लिया कुछ देर बाद अर्मान ने उसे खुद से दूर किया तो अर्मान की बाहों में ही सो चुकी थी अर्मान ने उसके होठों को हलका अपने होठों से चुआ और उसके बालों को ठीक करके उसे किसी बच्चे की तरह थपकी देखकर सुलाने लगा और कशिश के चेहरे पर नींद में भी मुस्कुराहट आ गई अर्मान कशिश को कंबल उड़ा कर चला गया उसके जाने से पहले वो हमीड को कुछ इंट्रोडक्शन देता है जो कशिश को खाना देने से रलेटर था और उसकी डाइट से कुछ देर बाद कशिश की आँखे खुली तो अर्मान वहाँ नहीं था वहाँ पर एक लेटर था जिसमें लिखा था ये बेल बजाओ और जो लेटर के साथ थी कशिश एकसाइटेड होकर बेल बजचती है तो कुछ देर में मेस फ्रूट उबले हुए वेज़ेटेबल सलाद और बाकी हेल्दी चीज लेकर आ जाती है कशिश के फोन पर मेसेज आया चुपचाप बिना ड्रामा के खा लेना मैं जल्दी ही आऊंगा कशिश ने मूँ बनाकर यह कैसा पती है मेरा दुनिया में एक ही कौपी होगी ये भी कोई बात हुई एक मिनट मेरा नया नमबर इसके पास कैसे आया जासूस कहीं के वह मन मार कर सब खाने लगती है पर आज उसे बेसबरी से अर्मान का वेद था एक एक पर उस घंटे की तरह लग रहा था तभी उसे अर्मान की आहत सुनाई दी तो सोने का नाटक करने लगी आगे क्या होगा कहानी में जानने के लिए मेरे साथ बने रहे एफिम लव स्टोरी